दोस्तो आज हम आपको एक बहुती अजीब प्रथा के बारे में बताने वाले हैं जिसे जानकर आपके भी होशूर जाएंगे तो वीडियो में बने रहें दोस्तो दुनिया में कई जन जाती के लोग रहते हैं जो कि अपने अपने नियम काउन मानते हैं और कुछ जन जाती तो आज के दुनिया के भाग दोड़ भरी जिन्दगी से भी काफी दूर हैं दुनिया में हो रहे बदलाओ के बारे में तक हिन्हें कुछ नहीं पता दोस्तो दुनिया में कई लोग आज भी शहरों से दूर जंगलों में बने कबीले में रहते हैं ऐसे लोग अपने पुर्खों के बनाए नियम और कानून को मानते हैं और अपने आने वाली अगली पीड़ी को ये कानून और नियम देख कर जाते हैं तो दोस्तो आज हम आपको एक इंडोनेश्या में रहने वाली एक ऐसी ही जनजाती के बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तो हम बात कर रहे हैं दानी जनजाती की ये ट्राइप न्यू गीनी में रहती है दोस्तो ये लोग आज भी सद्यो पुरानी नियम काईदे का पालन करते हैं और दोस्तो ये जन जाती अपने अलगी दुनिया में रहती है और इने बाकी दुनिया के हो रहे विकास से कोई मतलब नहीं है इस जनजाती में सबसे ज़्यादा महिलाओं की जिन्दगी नर्ख है दोस्तो ऐसा कहा जाता है कि इस ट्राइब में महिलाओं की बहुती कम उम्र में शादी कर दी जाती है जिससे कच्ची उम्र में इन पर मा बनने की जिम्मेदारी आ जाती है जिसके कारण कई मैला है तो प्रसो पिड़ा के दोरा नहीं मर जाती पर दोस्तो इस जन जाती का काला सच यही नहीं है बलकि यहां की मैलाओं की तकलिफ तो यहां की बेहदी दर्दनाक रीती रिवाज है जी हां, दोस्तो इस जन जाती में मैलाओं की तकलिफ तब सुरू होती है जब इस जन जाती में किसी मैला का पती बर जाता है जी हां, तब उस मैला की नर्ग भरी जिंदगी सुरू होती है दोस्तो दानी ट्राइब में जैसे ही किसी महिला के पती की मौत होती है तो उस महिला के हातों के उंगलियां काट दी जाती है जिया इस दर्दनाक और अमानुय प्रथा के पीछे इनका मानना है कि ऐसा करने से मरने वालों की आत्मा को शांती मिलती है दोस्तो महिलाओं की उंगलियों को काटने से पहले उनकी उंगलियों में धागा बान दिया जाता है जिसके बाद उनकी उंगलियों को कुलाडी से काट दिया जाता है दोस्तों आज भी जो बुजुर्ग महलाएं इस दर्द को सहकर बची हुई हैं उनकी उंगलियां आज भी कटी हुई देख सकते हैं ये इसी रिती विवाचे कारण है दोस्तों हाला कि अब इंडोनेश्य सरकार ने इस परंपरा पर पूरा बैन लगा दिया है फिर भी यहां कई लोग आज भी आदमियों की मौत के बाद मैलाओं के उंगलियां काड देते हैं तो दोस्तों अगर ये फैक्ट आपको अच्छी लगी हो तो प्लिस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें